अगर सूर्य कुमार यादव को आप लोग टी ट्वेंटी का बेस्ट बल्लेबाज मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर करना। सूर्य कुमार यादव ने एक बार फिर से दिखा दिया है कि सूर्य कुमार को मिस्टर 360 डिग्री क्यों कहा जाता है। मात्र छप्पन गेंदों में सौ रन सूर्य कुमार यादव ने बना दिए साउथ अफ्रीका के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में। पहला जो टी ट्वेंटी मुकाबला था वो रद्द हो गया था। दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में अर्धशतक पारी खेली थी सूर्य कुमार यादव ने और काफ़ी लाजवाब पारी इनकी रही थी। और वहीं जब इनको तीसरे टी ट्वेंटी में इनको मौका मिला, खुद कैप्टन थे, उसके बाद जब ये बल्लेबाजी करने के लिए आए तो काफ़ी लाजवाब और काफ़ी शानदार पारी इन्होंने खेली। मात्र छप्पन गेंदों में एक सौ रन इन्होंने बना दिए और सात चौके और आठ छक्के लगाए और लगातार क्रीज पे खड़े रहे। सूर्य कुमार यादव चारों साइड इस प्रकार से रन बरसा रहे थे कि सब लोग देख रहे थे कि आखिरकार ये क्या हो रहा है, क्योंकि काफ़ी लाजवाब और काफ़ी शानदार बल्लेबाजी सूर्य कुमार यादव की चल रही थी और ऐसा लग रहा था कि कोई वीडियो गेम खेल रहा हो। जी हाँ, इसी प्रकार से सूर्य कुमार यादव बल्लेबाजी कर रहे थे और इसी प्रकार से सूर्य कुमार यादव ने दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में भी बल्लेबाजी करी थी और तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में भी सूर्य कुमार यादव ने काफ़ी लाजवाब और काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करा और वहीं शतक जड़ दिए और छप्पन गेंद में शतक जड़ दिए। बहुत ही कम गेंदों में एक सौ रन सूर्य कुमार यादव ने बना दिए और सूर्य कुमार यादव की बल्लेबाजी देख करके सब बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे। अंत तक सूर्य कुमार यादव ने बल्लेबाजी करी और बहुत सारे छक्के लगाए। आप लोग सोच सकते हैं एक पारी में आठ छक्के सूर्य कुमार यादव ने लगाए और सात चौके लगाए। चौके से ज़्यादा छक्के सूर्य कुमार यादव ने लगाए और सूर्य कुमार यादव इस प्रकार से छक्के लगा रहे थे, सब लोग ऐसे देख रहे थे कि जैसे कि कोई वीडियो गेम खेल रहा हो, क्योंकि सूर्य कुमार यादव के लिए ये बहुत ही आसानी से था। और वहीं जब पहला मुकाबला खेला था, यानी दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला जब सूर्य कुमार यादव ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेला था, तो उसमें भी सूर्य कुमार यादव ने कुछ ऐसे ही कारनामा किए थे, बहुत सारे छक्के लगाए थे और उस मुकाबले में सूर्य कुमार यादव ने छप्पन रन बनाए थे और वहीं तबरेज़ शम्सी ने कुछ अलग सा सेलिब्रेशन किया था और उन्हीं को मुंह तोड़ जवाब सूर्य कुमार यादव ने दिया और लाजवाब और शानदार बल्लेबाजी करी और सब लोगों ने सूर्य कुमार यादव की बल्लेबाजी को देख करके काफ़ी सारे तालियां बजाई, क्योंकि कुछ इसी प्रकार से बल्लेबाजी कर रहे थे, मानो कि सूर्य कुमार यादव बिल्कुल बॉल को फुटबॉल समझ रहे हो और बहुत ही आसानी से बल्ले से टच कर रहे हो और वो छक्का जा रहा है, क्योंकि आठ छक्के एक पारी में टी ट्वेंटी क्रिकेट में तो आप लोग सोच सकते हैं किस प्रकार की बल्लेबाजी रही सूर्य कुमार यादव की। आप लोग सूर्य कुमार यादव की बल्लेबाजी के बारे में क्या कहना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो को लेकर के, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।